नमस्कार दोस्तों, COSMOS CLASSES में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन। और ये परसेंटेज का हमारा ये चौथा video है। जिन्होंने आज अभी तक के पहले के video नहीं देखे वो जाकर हमारे पुराने video देखें, ताकि उनको एकदम शुरुआत से एकदम सीखने को मिले कि कैसे क्या बेसिक है परसेंटेज का, और जो हमारे प्रैक्टिस के क्वेश्चन कराए जा रहे हैं उसमें आपको समझ में आएगा एक एक, एक चीज़ अच्छे से कि कैसे क्या करना है, क्या उसका बेसिक है। तो बिना किसी देरी के हम लोग अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। ये छठा क्वेश्चन है, एक बार आप इसको पढ़ें और एक बार खुद से करने की कोशिश करो इसको। बोला है एक राशि का 32% का 40% का 60% कितना है, 432। वो राशि की वैल्यू आप हमसे हमसे पूछ रहा है। हमने मान लिया, हमने मान लिया, पहले एकदम बेसिक से चलते हैं। हमने मान लिया वो राशि क्या है, x। वो राशि क्या है, x। x का 32%, 32% प्रतिशत का साइन हटा, नीचे क्या लग जाएगा, 100। इसके बाद क्या लिखा हुआ है, 40%। 40% को हमने आपको डायरेक्ट बताया है क्या होता है, 2/5। 60% को आपको हमने डायरेक्ट बताया है क्या होता है, 3/5। तो ये सारी बातें आपको याद रखनी है, इससे कैलकुलेशन क्या होगी, थोड़ी और इजी हो जाएगी। ये हमने 2/5, ठीक है, ये हो गया आपका 3/5। ये किसके बराबर है, 432 के। ये 432 के बराबर है, ठीक है। अब यहां से जो चीजें कट रही हैं उनको हम लोग काट देते हैं, और जो नहीं कट रही है उनका गुणा कर देंगे डायरेक्ट। अगर हम 4 के पहाड़े से काटें इसको तो ये कितना होगा, चारों अट्ठे बत्तीस और पच्चीस चौको सौ, ठीक है। 8 के पहाड़े से इसको काट देते हैं, आठ पंच चालीस और कितना हो जाएगा, आठ चौको बत्तीस। फिर ये देखो ये है 2 और 3, आपको समझ में आ जाए अच्छे से, इस लो इसको एक साथ लिख देते हैं, ये 5 और 5 लिख देते हैं, गुणा नहीं कर रहे हैं डायरेक्ट, और ये 3 और 2, ठीक है, 3 और 2। ये सब चीजें इसलिए लिख रहे हैं ऐसे ताकि आपको समझ में आ जाए। कुछ क्वेश्चंस आपको एकदम बेसिक से बताते हुए चल रहे हैं, थोड़ी देर बाद हम लोग ये सब इतना डिटेल में नहीं बताएंगे। तो 3 और 2 कितने हो गए, 3 दूना 6, ये कितना हो गया 3 दूना 6, और ये कितना हो गया 6 नवा चौवन, ठीक है।
अब देखो जैसे ही हमने नौ देखा, नौ देखते ही हमारे दिमाग में कई सारी बातें आने लगी। या तो हम इसकी पूरी कैलकुलेशन करें, अगर आप कैलकुलेशन करोगे तो आपको आंसर मालूम चल जाएगा, या आप देखो क्या है, नौ आ रहा है ऊपर आपका अंश में नौ आ रहा। अब आप इसमें से देख लो कौन सी ऐसी संख्या है जो नौ से कटती है, क्योंकि जो भी आंसर होगा उसमें क्या होगा, नौ का मल्टीपल आपको जरूर दिखेगा, नौ का गुणज आपको जरूर दिखेगा। एक तरीका इसका ये है। दूसरा तरीका क्या है, आपको ये बताया है डिजिटल सम। डिजिटल सम में अगर कहीं पे भी कोई नंबर नौ आ जाए और वो मल्टीप्लाई में है तो वो पूरे को पूरे को क्या कर देता है, या तो उसको जीरो बना देगा, या उसको हम बोल सकते हैं वो जीरो बन गया, या नौ, क्योंकि आप अगर पूरे का डीएस निकालोगे तो कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, या उस जीरो को ही आप क्या नौ मान सकते हो और नौ को ही आप जीरो मान सकते हो डिजिटल सम में। तो हम देख लें इसमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसका डिजिटल सम नौ आ रहा है। ये कितना हो गया, डिजिटल सम क्या है, डिजिट का सम। अब ये कितना हो गया, पांच पांच दस, दो बारह, बारह पांच सत्रह। इस सत्रह का डिजिटल सम निकालोगे, सात प्लस एक कितना हो गया, आठ। ये तो आंसर नहीं हो सकता। छह पांच ग्यारह और ग्यारह पांच सोलह, ये सोलह, इसका डिजिटल सम कितना हो गया, सात। इसका डिजिटल सम देखो, छह पांच ग्यारह, बारह तेरह, तेरह पांच अट्ठारह। जैसे ही हमने अट्ठारह देखा, ये कितना हो गया, नौ। और पांच दूनी दस, पांच पंद्रह, पांच बीस, इसका डिजिटल सम कितना हो गया, दो। तो यहां से हमें मालूम चल गया हमने क्या कहा, डिजिटल सम जैसे नौ का मल्टीपल देख लो, नौ का गुणज देख लो, आपको समझ जाना चाहिए उसका आंसर क्या होगा। या तो डिजिटल सम में उसका नौ आएगा या तो डिजिटल सम उसका जीरो दिखेगा। यहां पे डिजिटल सम कितना दिख रहा है, नौ किस पे दिख रहा है ये, तो आपका आंसर कितना हो गया, सी ऑप्शन। अगर ऐसा नहीं करना है तो आप इसको कर सकते हो बेसिक मेथड से। पच्चीस नवा कितना हो गया आपका, दो सौ पच्चीस, और ये कितना हो गया, पच्चीस इंटू पच्चीस, पांच इंटू पांच कितना हो गया, पच्चीस। अब इसका गुणा कर दो, पच्चीस पंजे कितना होता है, एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस की पांच हासिल बारह, पच्चीस दूनी पचास, पचास और बारह कितना हो गया आपका, पचास और बारह बासठ, छः, पच्चीस दूनी पचास, पचास प्लस छः कितना हो गया, छप्पन। तो आपका आंसर क्या कौन सा हो गया, सी ऑप्शन हो गया। ठीक है, मैंने आपको एकदम इसका बेसिक तरीका बताया, मैंने आपको थोड़ा इसका एडवांस तरीका, दूसरा तरीका क्या बताया। दूसरे मेथड में आपने क्या देखा, सेकंड मेथड में आप क्या चेक कर लो, इसका डीएस से कर लो। थर्ड मेथड क्या है इसका, थर्ड मेथड क्या है इसका, यहां पे देख लो नौ का, नौ का मल्टीपल या गुणज, मल्टीपल या गुणज। इसको सॉल्व करने पे या तो नौ का गुणज देख लो, क्योंकि नौ का गुणज देख लोगे, जैसे ही नौ दिखा हमको मालूम चल गया वो संख्या क्या होगी, नौ से विभाजित होगी। या आप डीएस देख लो, जैसे हमने नौ का गुणज देखा हमें समझ में आ गया इसका डीएस क्या होगा, या तो नौ होगा या तो इसका डिजिटल सम कितना होगा, जीरो होगा। अब ये मालूम करना कि ये जो संख्या है कौन सी संख्या नौ से कटने वाली है, कौन से नौ से नहीं कटती, उसके बारे में एक बार थोड़ा बता देते हैं। जैसे हमने लिया तीन दो पांच चार छह, हमने ये चेक करना है हमें क्या ये संख्या हमारी नौ से कट रही है या नहीं कट रही है। अगर आपको ये चेक करना है ये संख्या नौ से कट रही है नहीं कट रही है, तो आप क्या करो, नौ नौ के पेयर बनाना चालू कर दो। अगर नौ नौ के पूरे पेयर बन जाते हैं, हाँ, और शेषफल आपका जीरो है, तो इसका मतलब ये संख्या क्या है, नौ से पूरी कट रही है। पांच प्लस चार कितना है, नौ, छह प्लस तीन कितना है, नौ। अभी यहां पे क्या आपका दो शेष रह गया, अगर दो शेष रह गया तो ये संख्या नौ से नहीं कट रही है। दो चार और उदाहरण लेते हैं। एक उदाहरण और लिया हमने, तीन दो सात आठ पांच छह चार तीन दो, क्या ये संख्या हमारी नौ से कट रही है? अब ये चेक करते हैं। सात और दो एक पेयर बन गया नौ का, हमें भूल जाना है। छह और तीन एक पेयर बन गया नौ का, भूल जाना है। सात दो नौ एक पेयर बन गया नौ का, इसे भूल जाना है। इस आठ, इस एक और इस आठ को मिला के एक हमारा नौ का पेयर और बन जाएगा, उसको भूल जाना है। यहां से हमारा दो बच गया, ये दो प्लस पांच कितना बचेगा, इसका मतलब हमारा सात शेष आ गया, और सात शेष आ गया तो इसका मतलब क्या है, ये संख्या क्या है हमारी नौ से नहीं कट रही।
बैंड आया तुम्हारा कितने पैसे देना उसको? कोई बैंड आया नीचे तुम्हारा?
हेलो, ठीक, तो यहाँ हमने देखा कि ये नंबर भी क्या है हमारा 9 से कट नहीं रहा है। 9 से कटने के लिए क्या होना चाहिए, इन संख्याओं का योग हमारा टोटल क्या होना चाहिए, 9 से पूरी तरह से विभाजित हो। या तो हम क्या करें, 9 9 के पेयर बना लें। 9 9 के पेयर बनाने के बाद हमारा जितना बच जाएगा, अगर कुछ बच रहा है इसका मतलब वो संख्या 9 से विभाजित नहीं है, अगर नहीं बच रहा है इसका मतलब वो संख्या पूर्णतः 9 से विभाजित है। और एग्जाम्पल लेते हैं, 7 2 3 5 1 2 7 6 3। ठीक है, हमें ये चेक करना है क्या ये नंबर हमारा पूरा तरह से 9 से विभाजित है कि नहीं। या तो आप क्या करो, इनके अंकों का योग करो और चेक करो क्या वो 9 से पूरी तरह कट रहा है। तो ये क्या हो गया, काफी बड़ा हो जाएगा ये मेथड। आप क्या करो क्या करो छोटा छोटा यहाँ पे नौ नौ के पेयर बनाना चालू करो। नौ के पेयर जैसे ही आपके बनना स्टार्ट हो जाए, आप उनको भूल जाओ। और जो आपका शेष बच जाए, अगर कुछ शेष बच जाता है, इसका मतलब वो संख्या नौ से कट नहीं रही है। अगर शेष नहीं बचता है तो इसका मतलब वो संख्या पूरी तरह से नौ से कट रही है। ये हो गया पांच, तीन, आठ, एक, नौ, सात और दो, नौ, छह और तीन, नौ। तो हमें मालूम चल गया यहाँ पे तो कुछ भी शेष नहीं बच रहा है, सभी नौ नौ के पेयर बन रहे हैं। तो ये संख्या क्या है, पूरी तरह से नौ से कट रही है। जब भी हम लोग बात करेंगे कोई संख्या पूरी तरह से नौ से कट रही है, तो हम यही देखेंगे कि उनके अंकों का योग क्या हो, नौ से पूर्णतः कट रहा हो, या जो हमारे पेयर बन रहे हो सारे पेयर नौ नौ के अंदर बन रहे हो। कुछ भी अगर बच जाता है तो इसका मतलब वो संख्या नौ से कट नहीं रही। एक और उदाहरण लेते हैं, एक और उदाहरण लेते हैं, ठीक है। अब देखो क्या ये संख्या हमारी नौ से पूरी तरह से कट रही है, जरा हम चेक करें। सात और दो का एक नया पेयर बन गया, पांच और चार का हमारा एक पेयर बन गया, तीन दो पांच और पांच और तीन आठ, आठ हमारा शेष रह जा रहा है। अगर आठ हमारा शेष रह जा रहा है तो हम बोल देंगे ये संख्या पूर्णतः नौ से कट नहीं रही है। बात समझ में आई? अब देखो ये क्वेश्चन है आपका, इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। मैंने आपको बताया था प्रतिशत से भिन्न की आपको डायरेक्ट वैल्यू याद करवाई है, तो उनको याद रखने का फायदा यह है हमारी कैलकुलेशन क्या होगी, थोड़ी इजी हो जाएगी। अगर नहीं याद रखोगे क्वेश्चन होगा मगर क्या होगा, काफी कैलकुलेटिव बन जाएगा वो क्वेश्चन। अच्छा ये बताओ छियासठ सही दो बटे तीन की वैल्यू ये क्या है लिखा हुआ छियासठ दशमलव छह सात, इसका भिन्न कितना होता है? हमने क्या आपको बताया है, दो बटे तीन। साठ प्रतिशत का हमने आपको क्या बताया है, भिन्न कितना होता है, तीन बटे पांच। इसी तरह से अगर हम अस्सी प्रतिशत की बात करें, अस्सी प्रतिशत के बारे में आपको क्या बताया मैंने यहां पे, अस्सी प्रतिशत चार बटे पांच। चालीस प्रतिशत है, चालीस प्रतिशत के बारे में भी लिख देते हैं कितना होगा, दो बटे पांच। ठीक है, आपको इसको सॉल्व करना है। किसी संख्या का छियासठ सही दो बटे तीन प्रतिशत या छियासठ दशमलव छह छह प्रतिशत का साठ प्रतिशत का अस्सी प्रतिशत का पच्चीस प्रतिशत आपको दे रखा है, उस संख्या का चालीस प्रतिशत ज्ञात करना है। हमने मान ली वो संख्या हमारी कितनी है, x। अब x का छियासठ दशमलव छह छह प्रतिशत कितना होता है, दो बटे तीन। इसका अस्सी प्रतिशत कितना होता है, चार बटे पांच। इसका पच्चीस प्रतिशत कितना होता है आपका, एक बटे चार।
ये हमने लिख दिया छियासठ दशमलव छह छह प्रतिशत। साठ प्रतिशत का मान कितना होता है? तीन बटे पांच। तीन बटे पांच नहीं लिखा था, इसको इधर लिख देते हैं, ये आपका तीन बटे पांच हो गया। फिर हमने ले लिया यहाँ पे अस्सी प्रतिशत ले लिया, अस्सी प्रतिशत कितना आपका चार बटे पांच है, उसका हमने ले लिया कितना, उसके बाद लिखा हुआ है का पच्चीस प्रतिशत। पच्चीस प्रतिशत कितना होता है किसी चीज का आपका? एक बटे चार, एक बटे चार, ठीक है। और ये हमारा किसके बराबर है? चार हजार छह सौ सत्रह के बराबर, ठीक है। अब क्या करना है, x का मान निकालना है। जब हमें x का मान निकालना है तो हम लोग क्या करेंगे, x को अकेला करने की कोशिश करेंगे, बाकी जितनी संख्या है उनको इधर उधर शिफ्ट कर देंगे। ये चार से ये चार कट गया आपका, ठीक है, ये तीन से आपका तीन कट गया। अब आपका बचा क्या, दो बचा और ये पच्चीस, तो इसको हम लिख सकते हैं x इंटू दो बटे पच्चीस, ये किसके बराबर है, चार हजार छह सौ सत्रह के। तो यहां x का मान कितना हो जाएगा, चार हजार छह सौ सत्रह इंटू पच्चीस बटे दो। मगर आपसे क्या x का मान पूछ रहा है, उस संख्या का मान पूछ रहा है? नहीं, आपसे पूछा है उस संख्या का चालीस प्रतिशत। किसी संख्या का चालीस प्रतिशत मतलब दो बटे पांच। अब इस संख्या का दो बटे पांच अगर आप निकालोगे, दो बटे पांच निकालोगे किसका, x का, तो वो कितना हो जाएगा, ठीक है। अब इससे दो से आपको दो को काट दो और पांच की बार ये कट गया, ठीक। जैसे ही आपने काटा तो आपको समझ में आया। अब आपको कैलकुलेशन क्या करनी है, चार हजार छह सौ सत्रह को गुणा पांच बार करना है। पांच बार करोगे इसका गुणा इससे पांच बार, तो कितना हो जाएगा, सत्रह पन पिचासी, छह पंजे तीस और तीन हासिल, पांच चौका बीस और तेईस, ठीक। कौन सा ऑप्शन इसका, पहला ऑप्शन है, ठीक। एक तरीका तो था आपने पूरी कैलकुलेशन करी। दूसरा तरीका ये था, जब आपने यहां पर देख लिया कितना है, चार हजार छह सौ सत्रह इंटू पच्चीस बटे दो, ठीक। यहां पे आप देखो क्या नीचे कोई ऐसी संख्या आ रही है जो नौ के मल्टीपल में है? नहीं है। मगर ऊपर वाली संख्या जो आपने देखी, इसको देखो ध्यान से, छह चार दस, एक ग्यारह, सात अट्ठारह, अट्ठारह देख के ही हम समझ गए ये संख्या क्या हमारी नौ से पूरी तरह से विभाजित है। अगर ये हमारी पूरी तरह से नौ से विभाजित है तो हम ऑप्शन में चेक कर लें कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें नौ का मल्टीपल आपको मिलेगा, नौ का गुणज मिलेगा। तो आपको ये समझ में आया पांच तीन आठ और ये कितना हो गया आपका दस, आठ पांच तेरह, तेरह तीन सोलह, सत्रह अट्ठारह।
ये संख्या हमारी क्या होगी, नौ से कट रही होगी। इसको जरा देखिए, पांच दो दस, दो बार दस पांच पंद्रह, पंद्रह आठ तेईस, ये संख्या नहीं कट रही होगी। पांच चार नौ दो ग्यारह, ये भी नहीं कट रही होगी। छह दो आठ, आठ आठ सोलह पांच इक्कीस, ये भी नहीं कट रही होगी। तो हमारी नौ से कटने वाली संख्या केवल एक है, ऑप्शन ए, वही हमारा आंसर हो जाएगा। ये इसका दूसरा तरीका। पहला तरीका आप इसको बेसिक से जाओ, इसको करो दो बटे तीन, तीन बटे पांच, चार बटे पांच। अगर आपको ये वैल्यू याद है किसकी, प्रतिशत से दशमलव में, प्रतिशत से आपको अगर आपको मालूम है कैसे हम भिन्न में बदलते हैं तो आपके क्वेश्चन क्या होगा, जल्दी सॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। आपसे बोल रहा है एक व्यापारी मेले में पहले दिन चौरासी हजार पांच सौ लोग आए, ठीक है, और चौथे दिन ये संख्या क्या हो गई, ये चौथे दिन की बात कर रहा है, तो कितने प्रतिशत लोग घट गए, ये हमसे पूछा गया है। देखो जब भी आप प्रतिशत में बात कर रहे होते हो, जब भी आप अनुपात में बात कर रहे होते हो, ठीक है, यहां पे हमें रियल वैल्यू की जरूरत नहीं होती। हम लोग क्या कर सकते हैं, केवल अगर हमें अनुपात मालूम है, अनुपात से ही हम बता सकते हैं कितने की हानि हुई, कितने प्रतिशत घट गए, कितने का लाभ हुआ। जैसे कि एक उदाहरण दें, आपको पहले आपकी सैलरी कितनी थी, सौ रुपए। अब मैं पूछूं आपकी सैलरी कितनी हो गई है, एक सौ पच्चीस रुपए। तो मैं पूछूं कितने रुपए बढ़ गई है, तो आप बोलोगे सर पच्चीस रुपए बढ़ गई है। मैं बोलूं नहीं नहीं मुझे प्रतिशत में बताओ, तो आपने कहा सर किसी भी चीज का सौ में मान ही क्या होता है प्रतिशत, तो पच्चीस रुपए बढ़ी है किस पे, सौ रुपए पे, तो हम ये भी बोल सकते हैं कि हमारी ये पच्चीस प्रतिशत बढ़ी है। मैंने कहा एकदम सही है। अगर मैं आपको ये ना बताता कि पहले आपकी सैलरी सौ रुपए थी अभी एक सौ पच्चीस है, अगर मैं केवल अनुपात बता देता, अनुपात मतलब सौ और एक सौ पच्चीस का अनुपात केवल मैं बता देता कितना है ये पच्चीस चौको सौ और कितना पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, ठीक है। तो मैं बोलता कितनी सैलरी आपकी बढ़ गई है, आप बोलोगे सर चार में एक रुपए बढ़ गई है, चार में एक रुपए बढ़ गई है। तो मैं बोलूंगा चार में अगर एक रुपए बढ़ गई है तो जरा मुझे सौ में बताओ, तो भी आपका आंसर क्या आएगा, पच्चीस प्रतिशत। यहां आपने जो वैल्यू निकाली वो रियल नंबर पे निकाली, सौ पे एक सौ पच्चीस पे। यहां जो आपने निकाली वो किस पे निकाली, केवल अनुपात में निकाली। चार से आपका पांच हुआ, कितना बढ़ा, एक बढ़ा, एक बढ़ा किस पे बढ़ा, चार पे बढ़ा, तो सौ पे पच्चीस प्रतिशत। यही काम हम इस पे करेंगे, इस पे करेंगे। इसका मतलब अगर हम ये इसका यहाँ पे अनुपात निकाल लें तो ये कितना था, ये दो जीरो से दो जीरो कैंसिल। अगर इसको ध्यान से देखो आप, सोलह पंजे अस्सी और नौ पना पैंतालीस, तो ये इसका क्या है, पांच गुना है। यह हम अगर इनका अनुपात लिखें तो कितना आएगा, अनुपात लिखें तो कितना आएगा ये? पांच अनुपात एक। कोई वस्तु पांच से एक हो गई है, पांच से एक हो गई तो कितने प्रतिशत की कमी हुई यहां पे? कितनी कमी हुई हम ये बोले, चार की कमी हुई। चार की कमी हुई किस पे हुई? पांच पे हुई। पांच पे चार की कमी तो सौ पे हमें बताओ कितना होगा? आप सीधे बोल सकते हो अस्सी प्रतिशत आंसर इसका। आपको पूरा एक एक वैल्यू निकालने की जरूरत नहीं, इसका अंतर निकालने की जरूरत नहीं। फिर आप अंतर निकालोगे, अंतर निकालने के बाद क्या करोगे, ऊपर अंतर रखोगे, नीचे रखोगे, चौरासी हजार पांच सौ इंटू सौ करोगे, तो इसकी कोई जरूरत नहीं। जब भी आपसे प्रतिशत में आंसर पूछा जाए आप सीधे बता सकते हो अनुपात लेके कि कितना प्रतिशत कोई चीज बढ़ी है या कोई चीज कितनी प्रतिशत घटी है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपने। इस क्वेश्चन को पढ़ो आप। एक निश्चित राशि में दस प्रतिशत की कटौती करने के बाद फिर शेष में से बीस प्रतिशत कटौती करने के बाद छत्तीस सौ रुपए राशि शेष है, तो मूल राशि ज्ञात करो। मूल राशि ज्ञात करो। ठीक है, हमने मान लिया हमारी मूल राशि कितनी थी, मूल राशि कितनी थी, x थी। पहले हम लोग x से करेंगे फिर बिना x के करके दिखाएंगे। मूल राशि हमारी कितनी थी, x थी। अगर दस प्रतिशत की कटौती हो गई है किसी वस्तु पे, अगर हम बोलें दस प्रतिशत की वृद्धि हो गई है तो इसका मतलब वो वस्तु क्या हो गई है, खुद की एक सौ दस प्रतिशत हो गई। किसी वस्तु पे बीस प्रतिशत की वृद्धि हो गई है, वो वस्तु क्या हो गई है, खुद की एक सौ बीस प्रतिशत हो गई है। अगर हम बोले किसी वस्तु पे तीस प्रतिशत की कमी हो गई है तो वो वस्तु अब क्या हो गई है, खुद की सत्तर प्रतिशत हो गई है। किसी वस्तु में दस प्रतिशत की कटौती करने के बाद अगर वो वस्तु x थी और कटौती कर दी है तो अब वो वस्तु क्या हो गई है, नब्बे प्रतिशत हो गई है। दस प्रतिशत कटाने कटने के बाद कोई भी वस्तु खुद की क्या होती है, हंड्रेड परसेंट। अगर दस परसेंट की कमी हो गई इसका मतलब वो अब खुद की कितनी हो गई, नब्बे प्रतिशत। और फिर शेष, अब ये शेष राशि बची, शुरुआत में कितनी थी x, घटने के बाद कितनी बची, x का नब्बे प्रतिशत। शेष में से बीस प्रतिशत की कटौती, अगर बीस प्रतिशत की कटौती मतलब शेष राशि का आप केवल कितना बचा, अस्सी प्रतिशत। अगर बीस प्रतिशत से कोई चीज घट रही है इसका मतलब वो वस्तु क्या हो रही है, खुद की अस्सी प्रतिशत हो रही है। तो वो खुद की थी कितनी, अभी वो वस्तु बची कितनी थी, इतनी, इसका अस्सी प्रतिशत आपको निकाल लिया। इसके बाद वो कितनी बच गई है? छत्तीस सौ बच गई है। ठीक है, मूल राशि ज्ञात करो। अब मूल राशि इसमें ज्ञात करनी है तो हम कैसे करेंगे? X रखो, x का 90 परसेंट, प्रतिशत हटा नीचे 100 बढ़ा, प्रतिशत हटा नीचे 100 बढ़ा, और ये किसके बराबर हो जाएगा? 3600 के बराबर। यहां से आप x का मान निकाल लो, x का मान कितना हो जाएगा आपका? 3600 इंटू सौ, फिर से 100, 90 और फिर 80। ठीक, ये दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल। ठीक, ये कितना हो गया? 9 इंटू दो करोगे कितना हो जाएगा? 72, और इस 36 इक्कम 36, ये 36 दूनी 72। ठीक है, अब ऊपर क्या लिखा हुआ है और नीचे ये कितना हो गया? सी ऑप्शन आपका आंसर है। ठीक है, एक तरीका तो इसका ये था। दूसरा तरीका क्या था? दूसरा तरीका इसका देख लेते हैं। एक निश्चित राशि 10% की कटौती करने के बाद, 10% की कटौती करने के बाद, तो 10% कितना होता है किसी चीज का? एक बटे दस। एक बटे दस मतलब अभी हमने आपको बताया था प्रतिशत मतलब क्या होता है। 10% मतलब 10 में ये जो एक है इस 10 का क्या है? 10% है। तो 10% की कटौती करने के बाद तो 10 में एक की कटौती तो कितनी बची? 9। इसके बाद क्या बोल रहा है? फिर शेष में से 20% की कटौती करने के बाद, अब जो राशि बची है ना, जब भी ऐसी वाला केस हो, ये होती है क्रमिक वृद्धि और यहां पे क्रमिक गिरावट, मतलब बढ़ी भई चीज को फिर से बढ़ाना, वो क्या होती है हमारी क्रमिक बढ़ोतरी, और घटी हुई चीज को फिर से घटाना, वो क्या होती है हमारी क्रमिक घटाना, क्रमिक घटाना और क्रमिक बढ़ाना, इसको बोलते हैं सक्सेसिव का केस। 20%, फिर शेष में से 20% की कटौती, 20% कितना होता है किसी चीज का? एक बटे पांच। एक बटे पांच मतलब पांच वाली चीज कितनी हो गई है? 4 हो गई है। ठीक, अब वो राशि कितनी बची है हमारी? 3600 राशि शेष बची है। पहले हमने क्या करा, किसी राशि को हमने 10% से घटाया, मतलब 10 वाली चीज 9, फिर हमने 20% से घटाया तो 5 वाली चीज 4। तो यहां पे जो गुणा करने के बाद आएगा ये हमारी क्या होगी, पहले वो राशि कितनी थी और ये गुणा करने के बाद बताएगा हमारी वो बाद में राशि कितनी थी। यहां पर अपनी कैलकुलेशन को हम इजी करने के लिए क्या कर सकते हैं, यहां पे अगर गुणा यहां पे कोई चीज कट रही है तो यहां डायरेक्ट सामने सामने भी काट सकते हो, इसको इससे भी काट सकते हो। ठीक है, यहां पे कितना आया, नौ चौको छत्तीस, और ये कितना आया दस पचे पचास।
ये हमारी पहले वो वस्तु की कीमत थी और हमने क्या करा, दो बार घटाया है किसको, 10 प्रतिशत से और 20 प्रतिशत से, तो अब वो वस्तु कितनी हो गई हमारी 36। 50 से कोई चीज 36 हो जा रही है और इस 36 यूनिट का ही मान कितना दे रखा है हमें, 3600। इस 36 यूनिट का मान हमें दे रखा है 3600 के बराबर, तो यहां से एक यूनिट का मान किसके बराबर हो गया, 100 के बराबर। अगर एक यूनिट का मान आपके 100 के बराबर, तो अगर आपको ये पहले वाली राशि निकालनी है तो आपको निकालनी कितनी है, 50 यूनिट का मान कितना हो गया यहाँ पे, 5000 के बराबर। आप इसको ऐसे भी कर सकते थे, अगर आप थोड़ा और सोच सकते हो तो। ये बताओ 36 को हम 3600 कैसे बना सकते हैं, यहाँ पे 100 से गुणा करके। अगर हमने दस सौ से गुणा इधर करा है तो 100 से गुणा हमें इधर भी करना पड़ेगा, तो 50 को अगर 100 से गुणा करोगे तो कितना हो जाएगा, 5000। तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हो और उस मेथड से भी, ठीक है। जब भी बात ऐसी करे कि कोई वस्तु अपनी कीमत से 10% की कमी हो गई, उसके बाद जो वस्तु कमी होने के बाद बची उस पे फिर से 20% की कमी हो गई, तो वस्तु जो कमी होने के बाद फिर से बची उसमें फिर से 30% की कमी हो गई, आप तुरंत ये वाला मेथड लगा सकते हो, रेशियो मेथड। इसमें क्या करना है, अगर कोई चीज 10% या पहले 10% की कमी हुई, फिर हमने मान लिया 20% से कमी हुई, फिर हमने मान लिया 5% से कमी हुई, तो इस केस में क्या होगा, 10 वाली चीज कितनी हो जा रही होगी, 9, 5 वाली चीज कितनी हो जा रही होगी, 4, और 20 वाली चीज यहां पे कितनी हो जा रही होगी, 19। यहां पे गुणा करोगे इनकी राशियों का और इन राशियों का, तो ये आपको क्या बताएगा, उस वस्तु की कीमत पहले कितनी थी, और ये राशि आपको बताएगी कि 10%, 20%, 5% की कटौती करने के बाद अब उसकी वैल्यू कितनी रह गई है। बात समझ में आई? इसके बाद वाले क्वेश्चन में चलते हैं। बोल रहा है एक संख्या स्वयं के 25% से 60 अधिक है, तो संख्या ज्ञात करो, ठीक है। एक संख्या स्वयं के 25% से सात, 60 अधिक है, तो इसको दो तरह से कर सकते हो, एक रेशियो वाले मेथड से, एक 100 वाले मेथड से। देखो आपको आने दो तीन मेथड आपको आने चाहिए ताकि, ताकि आपको अपने डेटा के अकॉर्डिंग आप समझ सको कि कौन सा मेथड हमें लगाना है, किससे हमारा क्वेश्चन ज्यादा इजी हो जाएगा। एक संख्या स्वयं के 25% से 60 अधिक है, मान लिया वो संख्या हमारी कितनी है, 100। माना वो संख्या हमारी कितनी है, 100। माना संख्या बराबर 100, ठीक है, माना संख्या बराबर 100, एक संख्या 100 के 25% से, इस 100 का 25% कितना होगा? 25। हमने आपको क्या बताया है कि 100 का 25% क्या होगा? 25। 100 का 30% क्या होगा? 30। 100 का 40% कितना होगा? 40। बोल रहा है एक संख्या 100 के 25%, 100 का 25% कितना होगा? 25 से 60 अधिक है। यहां पे ये जो संख्या है वो उसके 25% से कितनी अधिक है? आप कहोगे सर यहां तो वो संख्या अपने 25% से 75 अधिक है, 25% से 60 अधिक है तो संख्या ज्ञात करो। यहां पे वो संख्या कितनी अधिक है? 75 अधिक है। तो क्या हम बोल सकते हैं इस 75 यूनिट का ही मान हमारा कितना दे रखा है? 60। हमारे अकॉर्डिंग कितना है वो 75 अधिक है और उनके अनुसार कितनी है? 60 अधिक है। तो हमारा 75 यूनिट किनके बराबर है? 60 के। अगर हमें वो संख्या मालूम करनी है तो हम किसकी वैल्यू निकाल लें? 100 यूनिट का मान निकाल लें। तो यहां से हम लोग निकालें किसकी वैल्यू, यहां से वैल्यू किसकी निकाल लें? 100 यूनिट की वैल्यू निकाल लें, 100 यूनिट की वैल्यू निकाल लें। इसको भी आप दो तरीके से देख सकते हो। पहले हम क्या करें, एक यूनिट का मान कितना होता है? 60 बटे पिछहत्तर, तो हम 100 यूनिट का मान निकाल लें, 60 इंटू सौ बटे पिछहत्तर। एक तरीका ये, ठीक है। ये कितना आ जाएगा? पंद्रह चौको साठ, पंद्रह पचे पिछहत्तर, पानौ अट्ठे चालीस, तो कितना आ गया? 80 हमारा आंसर। दूसरा तरीका क्या है, पिछहत्तर प्रतिशत का मान आपको 60 दे रखा है, 100% का मान आपको निकालना है। जिसका मान आपको दे रखा होता है उसको नीचे लिखते हो और जो उसका मान है उसको ऊपर लिख दो। जिसका मान दे रखा है, पिछहत्तर प्रतिशत का मान दे रखा है तो इसको नीचे रखो और जिसका पूछ रहा है उसको ऊपर रख के गुणा कर दो। ये कितना आ गया? 80 आ गया। एक तरीका तो आपको ये है कि आप 100 मान के इस क्वेश्चन को कर सकते हो। आपने 100 मान के मान करा, एक संख्या 100 के 25% से, मान लिया वो संख्या 100, 100 है, 100 का 25% कितना हो गया? 25। उस 25 से ये कितना ज्यादा है? आपने माना है, अपने हिसाब से माना है कि अगर ये 100 यूनिट होगा, ये 25 यूनिट होगा तो ये 75 यूनिट ज्यादा होगा, मगर इसका रियल में कितनी ज्यादा है? 75 यूनिट का मान किसके बराबर दे रखा है? 60 के। 75 यूनिट का मान 60 के, तो आप यहां से बता सकते हो 100 यूनिट का मान कितना हो जाएगा? 80। जब किसी चीज के हमें रियल वैल्यू नहीं मालूम होती है कि वो सच में वो संख्या है क्या, तो हम लोग अपने अनुसार मान लेते हैं। कोई भी राशि मान लो, यहां पे हमने 100 इसलिए मान लिया क्योंकि हमें मालूम है किसी भी संख्या का प्रतिशत अगर निकालना है तो वो सबसे इजी संख्या कौन सी है? 100। 100 का 25% 25।
तो हमने मान लिया वो संख्या हमारी कितनी थी? 100 यूनिट 100 यूनिट का 25 परसेंट, पच्चीस, इस 25, ये 25, इस 100 से कितना कम है? पिछहत्तर, पिछहत्तर का मान 60, यहाँ से आपने सॉल्व कर लिया। दूसरा तरीका इसका क्या है? दूसरा तरीका क्या है? 25 प्रतिशत को आप बताओ एक बटे चार लिख सकते हो कि नहीं? लिख सकते हैं। हमने आपको क्या बताया, ये जो चार है, ये चार है और ये एक है, ये जो एक है इस चार का 25 प्रतिशत है, ये हमने आपको बताया था। ये एक इस चार का 25 प्रतिशत है। आपसे क्या बोल रहा है, एक संख्या स्वयं के 25 परसेंट से 60 अधिक है, तो इस संख्या का 25 परसेंट कितना है? एक। इस 25 परसेंट से ये संख्या कितनी अधिक है? आप कहोगे सर ये तीन अधिक है। अगर तीन अधिक है तो यहाँ पे इसका मान कितना दे रखा है, इस तीन यूनिट का मान कितना दे रखा है यहाँ पे? 60। तो एक यूनिट का मान कितना दे रखा है यहाँ पे? 20। अगर एक यूनिट का मान 20 दे रखा है तो बताओ आप चार यूनिट का मान नहीं बता पाओगे? आप कहोगे हाँ चार यूनिट का मान कितना हो गया आपका? 80। बात समझ में आई? चाहे तो आप 100 मान के कर दो, चाहे तो आप भिन्नों से कर दो, कैसे ना एक बटे चार, तो ये कितना ज्यादा है, तीन ज्यादा है, तीन यूनिट का मान 60, चार यूनिट का मान 80। चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब देखो बोल रहा है जब किसी संख्या में सैतालीस सही एक बटे दो प्रतिशत की वृद्धि होती है तो परिणाम 590 हो जाता है। ठीक है, वो संख्या ज्ञात करो। अब देखो इसका हमें मालूम नहीं है, सैतालीस से एक बटे दो प्रतिशत के बारे में हमें नहीं मालूम है इसको भिन्न में, तो इसको हम लोग बना लेते हैं। ये जरूरी नहीं कि सारे भिन्न हमें प्रतिशत टू भिन्न और भिन्न से प्रतिशत हमें मालूम हो। तो जैसे ही आपका प्रतिशत का साइन हटेगा आप बताओगे नीचे क्या लग जाएगा, 100 लग जाएगा। और इसको करोगे कितना होगा, चालीस दूनी अस्सी और अस्सी इंटू चार कितना, चौरासी, चौरासी पिचासी बटे दो सौ। ठीक है, ये कितना हो गया पिचासी बटे दो सौ। इसको काटोगे कितना हो जाएगा सत्रह और कितना हो जाएगा पांच चौको बीस। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, जब किसी संख्या के सैंतालीस सही एक बटे दो प्रतिशत की वृद्धि होती है तो परिणाम कितना हो जाता है, इतना आपको बता रहा है। कुछ गड़बड़ हो गया क्या? अच्छा ये गड़बड़ ये हो गया है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है सैंतालीस से एक बटे दो, हमने लिख दिया बयालीस प्रतिशत, साढ़े बयालीस। इसको सही कर लेते हैं।
ठीक है, ये कितना हो जाएगा? चालीस दूनी अस्सी, सत दूनी चौदह, अस्सी चौरानवे पिचानवे बटे दो सौ।
कम ज़्यादा भी हो जाए। कितने किलोमीटर बताया उसने? दस।
अब इसको काट दो, पांच के पहाड़े से काटो, ये कितना हो जाएगा? उन्नीस, और ये कितना हो गया? पांच चौको बीस। ठीक है, तो इसको हमने लिख लिया कितना हो गया? उन्नीस बटे चालीस।
मान लिए तो हमें भी दो सौ चालीस कह रहे हैं।
अब हमसे बोल रहा है किसी संख्या के सैतालीस सही एक बटे दो प्रतिशत, इस चालीस का वो संख्या हमने मान लिया अगर चालीस है, ये उन्नीस क्या है उसका? सैतालीस सही एक बटे दो प्रतिशत। इस चालीस में अगर हम उन्नीस की वृद्धि करते हैं तो वो परिणाम हमारा कितना हो जाता है? पांच सौ नब्बे। जरा इस चालीस में हम उन्नीस की वृद्धि करें तो चालीस वाली संख्या हमारी कितनी बन जाएगी? हमें इसका मान किसके बराबर दे रखा है? पांच सौ नब्बे के। तो बताओ इसको अगर पांच सौ नब्बे बनाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा? किसी संख्या से गुणा करना पड़ेगा। जिस संख्या से इधर गुणा करोगे उस संख्या से हमें इधर गुणा करना पड़ेगा। इसको किससे गुणा करना पड़ेगा? आपको दस से। तो ये संख्या आपकी क्या बन जाएगी? पांच सौ नब्बे। इधर भी आपको दस से गुणा करना पड़ेगा, ये संख्या क्या बन जाएगी? चार सौ। तो इसका मतलब चार सौ वाली चीज पांच सौ नब्बे बन जाएगी। तो वो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? डी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, इसको आप सौ मान के भी कर सकते हो, मगर क्या हो गया, कैलकुलेशन थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी। हमने क्या करा, सैंतालीस से एक बटे दो प्रतिशत को लिख सकते हैं उन्नीस बटे चालीस, चालीस वाली चीज हमारी मान लीजिए हो गई कितनी, फिफ्टी नाइन। ये कितना फिफ्टी नाइन से पाँच सौ नब्बे बनाना है, दस से गुणा इधर करना पड़ेगा तो दस से गुणा इधर भी करना पड़ेगा।
वहाँ से फिर वापस
अब आपसे बोल रहा है एक संख्या जब साढ़े बाईस प्रतिशत घटती है तो दो सौ सत्रह हो जाती है। ठीक है, वो संख्या ज्ञात करो। साढ़े बाईस प्रतिशत को आप क्या समझ सकते हो? साढ़े बाईस प्रतिशत को आप भिन्न में कैसे लिख सकते हो? आपको क्या मालूम है नब्बे प्रतिशत को आप कैसे लिख सकते हो? नब्बे प्रतिशत को, नब्बे प्रतिशत को आप लिखोगे क्या? नौ बटे दस। ठीक है, नब्बे प्रतिशत को क्या लिखोगे? नौ बटे दस। और नब्बे का आधा कितना होता है? पैंतालीस प्रतिशत। पैंतालीस का कितना आधा होता है? साढ़े बाईस प्रतिशत। तो इस नब्बे प्रतिशत का एक चौथाई हमारा क्या होगा? साढ़े बाईस प्रतिशत। जरा एक चौथाई हम लोग कर देते हैं, अगर एक बटे चार से इधर गुणा करोगे तो एक बटे चार से आपको इधर भी गुणा करना पड़ेगा। आप बोल सकते हो कितना लिखा हुआ है, नौ बटे चालीस, नौ बटे चालीस। ठीक है, नौ बटे चालीस। नौ बटे चालीस का मतलब क्या हो गया आपका? अब ये समझो, ये जो नौ है ना, ये जो नौ है इस चालीस का साढ़े बाईस प्रतिशत है। जब एक संख्या एक संख्या जब साढ़े बाईस प्रतिशत घटती है, मतलब चालीस में अगर ये नौ घटेगा तो कितना आएगा? इकतीस, इकतीस, तो वो कितनी हो जाती है? दो सौ सत्रह। आप बोलोगे इकतीस यूनिट का मान कितना है हमारा? दो सौ सत्रह। तो यहां से बताओ एक यूनिट का मान किसके बराबर हो जाएगा? सात के। वो संख्या ज्ञात करो, वो संख्या ज्ञात करो। वो संख्या हमने मानी क्या थी? संख्या बराबर हमने क्या माना था? चालीस माना चालीस, एक यूनिट का मान सात, तो चालीस यूनिट का मान कितना होगा? दो सौ अस्सी। ये हमारा आंसर हो जाएगा। बात समझ में आई? अगर इतना ये बात आपका दिमाग इतना नहीं चलता है तो आप ऐसे भी सोच सकते थे, कई तरीके से आप सोच सकते हो। साढ़े बाईस प्रतिशत है तो साढ़े बाईस प्रतिशत को आप ऐसे लिख सकते हो, बाईस दूनी चौवालीस प्लस पैंतालीस बटे दो, प्रतिशत हटा तो नीचे क्या लग जाएगा? सौ। तो इसको कैसे लिख सकते हो? पैंतालीस बटे दो सौ, पांच के पहाड़े से इसको काट दो, पांच नवा पैंतालीस, पांच चौको बीस, तो नौ बटे चालीस आपका आ गया। चाहे तो आप ऐसे दिमाग लगा सकते हो या ऐसे। अगर ऐसे आप अभी सोचना स्टार्ट करोगे ना, धीमे धीमे आप अपने माइंड में ही समझ जाओगे साढ़े बाईस प्रतिशत का मतलब कितना है। नौ बटे हमारा कितना आया? नब्बे प्रतिशत। नब्बे प्रतिशत को हमने क्या लिखा? नौ बटे दस। नौ बटे दस हमें मालूम है। साढ़े बाईस प्रतिशत क्या होता है? नब्बे का एक चौथाई, तो एक चौथाई हमने निकाल लिया, कितना आया? कितना? नौ बटे चालीस। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमसे बोल रहा है एक संख्या में सैंतीस परसेंट की कमी से तीन सौ पंद्रह हो जाती है, इस पे कितने प्रतिशत बढ़ाया जाना चाहिए ताकि ये आठ सौ हो जाए। ठीक है, देखो हमें क्या करना है, दो तीन मेथड मालूम होने चाहिए, इसके साथ साथ हमें यह भी मालूम होना चाहिए कौन सा मेथड कब लगाना है। अब बोल रहे हैं एक संख्या का सैंतीस प्रतिशत की कमी हो जाती है तो ये संख्या तीन सौ पंद्रह हो जाती है। अगर हम मान लेते हैं, माना संख्या बराबर कितनी है? सौ, तो सौ का सैंतीस प्रतिशत कितना हो जाता है? आप मालूम कितना हो जाएगा? सैंतीस। अगर किसी संख्या में सैंतीस प्रतिशत की कमी हो जाती है तो वो संख्या कितनी हो गई? तिरसठ। सौ से कितनी हो जाएगी? तिरसठ। इस तिरसठ यूनिट का ही मान हमको कितना दे रखा है? हमें तिरसठ यूनिट का मान हमें कितना दे रखा है यहाँ पे?
तिरसठ यूनिट का मान कितना दे रखा है? 315। आप बोलोगे एक यूनिट का मान कितना है हमारा? पाँच। अगर एक यूनिट का मान पाँच है तो सौ यूनिट का मान कितना हो गया हमारा? 500। तो वो संख्या हमारी कितनी है? 500। हमसे बोल रहा है उसे कितने प्रतिशत बढ़ाया जाना चाहिए? किसी राशि को 500 को 800 करने के लिए कितना बढ़ाना चाहिए? आप बोलोगे सर 300 बढ़ाना चाहिए। अगर 300 बढ़ाना चाहिए तो किस पे बढ़ाना चाहिए? आप बोलोगे सर 500 पे बढ़ाना चाहिए। अगर 500 पे बढ़ाना चाहिए 300 तो 100 पे कितना बढ़ाना चाहिए? आप क्या बोलोगे ये कितना हो गया? 60 प्रतिशत हो गया। ठीक है, बात समझ में आई? सैंतीस प्रतिशत से हमने बढ़ाया तो हमने मान लिया वो संख्या क्या है? 100। 100 को अगर सैंतीस प्रतिशत से बढ़ाया, कमी करने की बात करें, सैंतीस प्रतिशत से कम किया कितने हो गए? तिरसठ। तिरसठ का मान आपको दे रखा था, आपने एक यूनिट का मान निकाला, वहां से 100 यूनिट का मान निकाला, आपको संख्या मालूम चल गई वो कितनी है? 500। 500 को 800 करने के लिए हमें कितना बढ़ाना पड़ेगा? 300। 300 बढ़ाना पड़ेगा हमें किस पे बढ़ाना पड़ेगा? 500 पे, तो 100 पे कितना? 60 प्रतिशत। ये सारे एक बार अगर आपको समझ में आ गए, सारे क्वेश्चन क्या है? मौखिक हैं। जब किसी संख्या को 106 घटाया जाता है तो वो घट के सैंतालीस प्रतिशत रह जाती है। ठीक है, अगर थोड़ा आपको समझ में आने लगेगा तो आप इस क्वेश्चन को ऐसे ही बता सकते हो। वो संख्या घट के कितनी रह गई है? सैंतालीस प्रतिशत रह गई है। इसका मतलब वो संख्या वो घट कर सैंतालीस परसेंट रह जाती है। इसका मतलब घटी कितनी है? तिरपन परसेंट। तिरपन परसेंट घटी है, तिरपन परसेंट का ही मान आपको कितना दे रखा है? 106। अगर तिरपन परसेंट का मान अगर आपको 106 दे रखा है तो कितना हो जाएगा? आप यहां से 100 प्रतिशत का मान निकाल लो, 100 प्रतिशत का मान निकाल लोगे, अगर 100 प्रतिशत का मान निकालोगे कितना हो जाएगा? 200। अब 200 का ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत अगर आप निकालोगे कितना आ जाएगा आपका? बाईस दशमलव कुछ आपका आंसर होगा, जो कि ऑप्शन का आंसर है, सी ऑप्शन है। अब इसको आपको करके दिखाते हैं इस क्वेश्चन को। जब किसी संख्या में 106 घटाया जाए तो वो संख्या क्या हो जाती है? सैंतालीस परसेंट रह जाती है। अगर वो सैंतालीस परसेंट रह गई, मान लिया वो संख्या कितनी थी? 100 थी। अगर 100 थी तो हमने इसमें घटाया कितना? सैंतालीस प्रतिशत घटाया, तो 100 का सैंतालीस प्रतिशत कितना हो गया? सैंतालीस घटाया, सैंतालीस घटाया तो वो संख्या कितनी हो गई? तिरपन बच गई। ठीक है, सैंतालीस परसेंट रह जाती है बोल रहा है, सैंतालीस परसेंट रह जाती है तो 100 का सैंतालीस प्रतिशत कितना हो गया? सैंतालीस। अगर वो संख्या सैंतालीस प्रतिशत रह जाती है तो आप बताओ कितने की कमी आई? तिरपन की कमी आई। वो संख्या 100 थी और सैंतालीस प्रतिशत रह जाती है तो कितनी रह जाती है? सैंतालीस। तो कमी कितनी की आई? तिरपन की। इस तिरपन यूनिट का ही मान आपको कितना दे रखा है?
106 के बराबर दे रखा है तो एक यूनिट का मान कितना हो गया? दो। तो 100 यूनिट का मान यहाँ से कितना हो गया? आप कहोगे 100 यूनिट का मान कितना हो गया? 200 हो गया। ठीक है, उस संख्या का 11.3 प्रतिशत क्या हो गया? अब 200 का 11.23 प्रतिशत आप निकाल लो, 200 इंटू ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत हटा, नीचे 100 लग गया। इसके बाद ये दशमलव हटा तो नीचे एक सौ लग गया, जीरो लग गया। तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, इसको करोगे कितना हो गया? तेरह दूनी छब्बीस और दो एक कम दो, तो कितना आ गया? दो सौ छब्बीस बटे दस कितना हो गया? बाईस दशमलव छह, जो कि लगभग किसके करीब है? तेईस के। बात समझ में आई? इसके बाद एक क्वेश्चन और लेते हैं। अब देखो ये क्वेश्चन कितना इजी क्वेश्चन आपसे पूछा गया। किसी संख्या का 35 प्रतिशत प्राप्त करने के लिए संख्या को गुणा करना पड़ेगा। अगर किसी संख्या का 35 प्रतिशत प्राप्त करना आपको क्या करना पड़ेगा? 35 प्रतिशत से ही गुणा करना पड़ेगा। अगर किसी संख्या में 35 प्रतिशत से अगर आप गुणा करोगे, इसका मतलब क्या है? 35 बटे आप 100 से गुणा करोगे। अगर 35 प्रतिशत मतलब 35 बटे 100 से गुणा करोगे तो इसका मतलब यहाँ पे काट दो इसको, पांच के पहाड़े से इसको काटो, ये कितना हो गया? सात बार, ये कितना हो गया? बीस बार। तो आपको क्या करना पड़ेगा? किसी संख्या का 35 प्रतिशत निकालने के लिए आपको सात बटे बीस से गुणा करना पड़ेगा। बात समझ में आई? इसके बाद एक क्वेश्चन और लेते हैं। देखो क्या लिखा हुआ है, चौदह का चौदह का चौदह परसेंट, अट्ठाईस का अट्ठाईस परसेंट, छियानवे का बानवे परसेंट, माइनस पिचासी का पंद्रह परसेंट। ठीक है, अब देखो ऐसे क्वेश्चन में, ऐसे क्वेश्चन में जब इतनी सारी कैलकुलेशन है तब आप किस पे कर सकते हो काम? डीएस पे काम कर सकते हो। तो ये चौदह का क्या है? चौदह प्रतिशत है। अट्ठाईस का क्या है? अट्ठाईस प्रतिशत है। ये क्या है? छियानवे का बानवे प्रतिशत है। और ये क्या है? पिचासी का पंद्रह प्रतिशत है। ठीक, अब देखो यहाँ पे अगर इसका डीएस बनाओगे कितना हो जाएगा? ये पांच इंटू पांच कितना हो जाएगा? पच्चीस। पच्चीस का डीएस कितना बन जाएगा? सात। ये कितना हो गया? आठ दूनी सोलह। इसका डीएस बनाओगे कितना हो गया? आठ दो दस, और ये ये भी दस, इसका डीएस भी एक बनेगा, तो ये कितना हो जाएगा? सात प्लस एक आठ। इसका डीएस बनाओगे कितना हो गया? नौ छह पंद्रह, पंद्रह का डीएस बनाओगे छह, ये नौ दो ग्यारह, ग्यारह का डीएस बनाओगे दो, छह दूनी बारह, बारह का डीएस बनाओगे कितना हो जाएगा? तीन।
ये कितना हो गया? आठ पाँच तेरह, तेरह का डीएस बनाओगे चार, पाँच प्लस एक छः, तो छः इंटू चार कितना हो गया? चौबीस, चौबीस का डीएस बनाओगे कितना हो जाएगा? छः, छः क्या है हमारा? माइनस में, तो कितना हो गया? सात एक आठ, और आठ दो दस एक ग्यारह माइनस छः कितना हो गया? पाँच। चेक कर लो ऑप्शन में पाँच किसका डीएस है, सात तीन दस आठ अट्ठारह, ये तो नहीं है। फिर इसको चेक करो कितना हो गया, सात तीन दस पाँच पंद्रह, पंद्रह आठ तेईस, इसका कितना हो गया? पाँच डीएस ये आ रहा है। सात तीन दस आठ अट्ठारह, इसका डीएस जीरो, सात तीन दस आठ अट्ठारह, इसका डीएस आठ, तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चंस को आप डीएस से ही सॉल्व करो, वैसे करोगे तो भी आंसर आएगा कैलकुलेशन, मगर क्वेश्चन आपका हो जाएगा थोड़ा कैलकुलेटिव, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में आपसे मिलते हैं और कई सारे क्वेश्चंस के साथ, नए टाइप के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।